Hello friends, welcome to my channel. दोस्तों मैं Kamalesh vishwakarma. दोस्तों आप सभी कैसे हो? उम्मीद करता हूं आप लोग अच्छे होंगे। तो फ्रेंड्स आज मैं अपने इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि दोस्तों आपका bihar iti cat का काउंसलिंग कब होने वाला है और इसका डेट क्या रहेगा। तो फ्रेंड्स आप लोग मेरे वीडियो को पूरा देखिए, आप लोग इसे स्क्रिप्ट मत कीजिए, तभी दोस्तों आपको मालूम हो पाएगा कि आपका bihar ITI cat का काउंसलिंग कब होने वाला है। तो फ्रेंड्स मैं हर रोज़ अपने चैनल पर ऐसा ही वीडियो और आईटीआई संबंधित न्यूज और अनेक जानकारी अपने चैनल के माध्यम से आप तक पहुंचाता रहता हूं। तो फ्रेंड्स मेरा वीडियो सबसे पहले पाने के लिए नीचे दिए गए लाल बटन को दबाकर हमारे चैनल को Subscribe कर लें और बगल में दिए गए bell आइकन को भी प्रेस कर दें, ताकि फ्रेंड्स हमारे अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले और बहुत जल्द पहुंचता रहे। तो फ्रेंड्स आइए हम लोग जानते हैं। तो फ्रेंड्स आप लोग देख पा रहे हैं कि दोस्तों ये आपका B C E C E board का दोस्तों बिहार बोर्ड का ये ऑफिशियल वेबसाइट है, जो दोस्तों मैं इसे ओपन करके रखा हूँ। आप लोग इसमें देख पाएंगे दोस्तों कि आपका इसमें फर्स्ट है apply for U G E A C 2019। ठीक दोस्तों, इसका अप्लाई दोस्तों हो रहा है। और फ्रेंड्स आइए हम लोग कुछ इम्पोर्टेंट डेट जान रहे हैं दोस्तों। तो फ्रेंड्स आप लोग देख पा रहे हैं कि टाइम शेड्यूलेड निम्नवत हैं। आपका दोस्तों जो बिहार U G M S E का दोस्तों है उसका publication of merit list and board of website इसका दोस्तों आया है 28/6/2019 को। और दोस्तों seat matrix and business rule posting on website पर दोस्तों ये हुआ है 30/6/2019 को। और starting date online registration of seat allotment and choice filling हो रहा है दोस्तों आपका 1/7/2019 से 10 बजे दोस्तों आपका रजिस्ट्रेशन और सीट अलॉटमेंट और चॉइस फिलिंग हो रहा है। और चौथा है आपका mock seat allotment result of choice filled up to 3/7/2019 से 4/7/2019 तक 5 बजे तक आपका होगा। और आपका पांचवा है mock seat allotment result choice filled up to 5/7/2019 से 6/7/2019 5 बजे तक आपका ये भी होगा। और आपका last date of online registration for seat allotment choice filling and choice locking, ठीक है दोस्तों, ये आपका होगा लॉकिंग 7/7/2019 ग्यारह बजकर उनसठ मिनट तक आपका ये लॉकिंग होगा चॉइस, ठीक है दोस्तों। और आपका सातवां है final provisional seat allotment result publication date, ये है 9/7/2019 10 बजे तक आपका होगा। और आपका है booking of slot for documents verification and downloading of allotment order, ठीक है दोस्तों, 9/7/2019 से 11/7/2019 तक आपका होगा 11:59 तक, ठीक है दोस्तों। और आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन और एडमिशन होगा 12/7 से 15/7/2019 तक। और दोस्तों मैं आप लोग को बता दूं कि दोस्तों ये जो आपका यूपी और दोस्तों ये जो आपका U G M S C 2019 का दोस्तों है, ये आपका बिहार ITI cat से के बाद दोस्तों आपका एग्ज़ाम हुआ है। और दोस्तों इसका एग्ज़ाम भी हो गया और यह इसका आंसर की भी आ गया और इसका ऑनलाइन काउंसलिंग भी शुरू हो गया है। ठीक है दोस्तों, आपको दोस्तों मैं बता दूं कि ऐसा क्यों हुआ है। तो फ्रेंड्स आप लोग इसमें देख पा रहे हैं कि आपका दोस्तों U G M S E में दोस्तों आपका केवल एक हज़ार टोटल सीट है और आपका बिहार ITI cat में दोस्तों आपका सीट है पच्चीस हज़ार एक सौ अड़सठ सीट है दोस्तों आपका bihar ITI cat में। इसमें दोस्तों छात्र की कतार ज़्यादा है, इसलिए दोस्तों इसका अभी तक नहीं आया कोई डेट। और दोस्तों उसमें एक हज़ार था दोस्तों, इसलिए उसका पहले हो गया काउंसलिंग। और दोस्तों जब भी इसका काउंसलिंग दोस्तों ख़त्म होगा तो इसके एक दिन जस्ट बाद इसका दोस्तों काउंसलिंग का डेट आ जाएगा और आप लोग का Merit list भी पहले आएगा, इसके बाद आपका काउंसलिंग का डेट आएगा। तो फ्रेंड्स इसका लास्ट डेट है बारह सात दो हज़ार उन्नीस से पंद्रह सात दो हज़ार उन्नीस तक, ये दोस्तों इसका लास्ट डेट है। और दोस्तों आपका पंद्रह सात दो हज़ार उन्नीस से लेकर बीस सात दो हज़ार उन्नीस के बीच में दोस्तों आपका ITI cat का Merit list भी जारी हो जाएगा और आपका काउंसलिंग भी हो पाएगा बहुत ही आसानी से। तो फ्रेंड्स मुझे उम्मीद है कि मेरा ये वीडियो आप लोग को कैसा लगा। अगर अच्छा लगा हो तो इसे लाइक करिए और इसे अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए और इसे कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर बताएं कि ये वीडियो आप लोगों को कैसा लगा। और फ्रेंड्स नीचे दिए गए लाल बटन को दबाकर हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बगल में दिए गए बेल आइकन को भी प्रेस कर दें। और दोस्तों मैं आपको बता दूं कि आपका दोस्तों जो बिहार का दोस्तों ITI cat का एप्लीकेशन फॉर्म दोस्तों आएगा काउंसलिंग का, आपको दोस्तों B C E C E board की आपसे वेबसाइट पर जाना है। आपको ये जो ऑनलाइन फॉर्म दोस्तों दिखाई दे रहा है, इसी पर दोस्तों आपका ITI cat का नोटिफिकेशन आ जाएगा। तो फ्रेंड्स मेरा ये वीडियो आप लोगों को कैसा लगा, अगर अच्छा लगा तो इसे लाइक करिए और इसे अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए और इसे कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर बताएं कि ये वीडियो आप लोग को कैसा लगा। और नीचे दिए गए लाल बटन को दबाकर हमारे चैनल को सब्सक्राइब करने और बगल में दिए गए बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि दोस्तों हमारे अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले और बहुत जल्द पहुंचता रहे। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।